Hello guys, welcome back to our channel that is CAREERWAVE। और जैसा कि आपको पता है कि कल ही अपने एग्जाम होने वाले हैं, अपने एग्जाम मतलब AAI ATC का, एयर ट्रैफिक कंट्रोलर का। और मुझे इस बात का पूरा भरोसा है कि अंदर बहुत सारा डर भी बैठा होगा, अंदर बहुत सारी फ्रस्ट्रेशन भी होंगी और पैनिक अटैक तो पूछो ही मत। और ये भी पूरा गारंटीड है कि कितनी भी प्रिपरेशन आप कर लिए होंगे तब भी कुछ ना कुछ तो अछूता रहा ही होगा, यानी काफ़ी चीज़ों में अभी डर लग रहा होगा कि ये आ गया वो आ गया तो क्या करेंगे कैसे करेंगे। तो इन्हीं सब कुछ थोड़ा ध्यान में रखते हुए मैंने एक छोटी सी स्ट्रेटजी वीडियो सोचा कि एक बार डाल दें आपको। कई लोगों के कॉल भी आए थे तो उसी को करने के लिए हम आज इकट्ठा हुए हैं यहाँ पे। सो लेट्स स्टार्ट। पहली चीज़ तो ये है कि मैं कुछ चीज़ें आपको बताता चलूँ जो कॉल्स आ रहे हैं उसके बिहाफ पे। जैसे फर्स्ट ऑफ ऑल कई लोगों के फ़ोन आए कि सर ऐसा है कि जो इसमें, अ, पेपर का डेमो आया हुआ है उसमें केवल केवल पचासी क्वेश्चंस हैं, 85 क्वेश्चंस हैं या 80 क्वेश्चन है आई थिंक, तो क्या इतने ही आएंगे? नहीं, आपका पैटर्न वही रहने वाला है जो पहले पैटर्न था। दैट मीन्स कि आपके 60 60 के दो सेगमेंट बन रहे हैं, टोटल 120 क्वेश्चन रहेंगे और उसमें अस्सी अस्सी के साठ साठ के दो सेगमेंट रहेंगे। और पहले वाले सेगमेंट को हम नॉन टेक नाम देंगे और इन नॉन टेक में से आपको पता होगा कि इंग्लिश आपकी 20 नंबर की आने वाली है, रीजनिंग आपकी 15 की है, एप्टी भी आपकी 15 की है और जीएस 10 का है। ठीक है, जीएस 10 का है। वहीं अगर टेक की बात करें तो इसमें एक तो मैथ्स है अपना और एक फिजिक्स है। ठीक है, इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन से हैं ये सब की बात अब नहीं करनी है, क्या करना है एक एक करके हम लोग देखते हैं। ये 30-30 क्वेश्चन का रहेगा, no negative marking is that there. मतलब कुल मिला जुला के बस आपको एक ऐसी स्ट्रेटजी बनानी है कि जिससे आपको अगर नहीं भी आ रहा हो तब भी आप बेहतर परफॉर्म कर पाएं और आ रहा हो तो फिर चार चांद लग जाएं। देखो मैं कुछ चीजें आपको बताता हूं। First of all, before attempting the paper, if you are able to do so, अगर आपने किसी मॉक में ऐसा कुछ किया होगा तभी इसको अप्लाई करिएगा, अगर नहीं कभी ट्राई वाई किया है या आपको इस पर डाउट लग रहा है तो मत करिएगा, लेकिन मैं आपको बताता हूं शुरुआत से। पहली चीज ये है कि वैसे तो मैं 20 सेकंड रूल बताता हूं, लेकिन आज हम बताएंगे आपको 30 सेकंड रूल। 30 सेकंड रूल क्या है कि whenever you go to through any question, अगर आपको कोई भी प्रश्न दिखता है पेपर में तो ध्यान रखें शुरुआत आप अपने हिसाब से करें। वैसे मेरी सजेशन जो रहेगी वो कैसे करेंगे, पहले जीएस, फिर आप इंग्लिश पे जाएं, फिर रीजनिंग पे जाएं, फिर एप्टी पे जाएं, फिर फिजिक्स पे जाएं और फिर लास्ट में मैथमेटिक्स पे जाएं। ठीक है, आपकी जो भी स्ट्रेटजी हो हमें कोई दिक्कत नहीं, आप उसको भी फॉलो अप कर सकते हो, बट ये मेरा सजेशन रहेगा। ध्यान रहे इंग्लिश में और जीएस में कोई रिसर्च वाली बात नहीं है, जो आ रहा है आ रहा है, जो नहीं आ रहा है नहीं आ रहा है, मतलब करके आप निपट जाएंगे। यानी कि 30 क्वेश्चन वो तो डन हो गए, बात खत्म हो गई, 15 मिनट से ज्यादा नहीं लगेगा। अब अगली बात आएगी रीजनिंग और एप्टी पे, तो इसमें थोड़ी सी डाउट वाली बात ये रहती है कि जैसा कि लास्ट ईयर या उसके पहले वाला ईयर या 21 वाला ईयर आपको आइडिया होगा कि 4 क्वेश्चन 3 क्वेश्चन ऐसे आएंगे जो वा-, वाकई हिला देते हैं, और मोस्ट ऑफ द टाइम वो चौथे पे एक रहेगा तो एक आठवें पे रहेगा, एक बारहवें पे रहेगा। अब समस्या ये हो जाती है कि कैसे जानेंगे कि कौन सा क्वेश्चन स्किप करना है, और मोस्ट ऑफ द टाइम आप देखोगे क्वेश्चन इजी लग रहा होता है, असली समस्या आती है कैलकुलेशन में, और उसका कैलकुलेशन बहुत टाइम लगता है।
ध्यान रखें, कोई भी क्वेश्चन पढ़ना है दस सेकंड दीजिए पढ़ने को, दस से बारह सेकंड, तेरह सेकंड, घड़ी मत देखते रहिएगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ जिसका प्रैक्टिस होगा उसको घड़ी बार बार देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, नहीं जिसका प्रैक्टिस नहीं होगा वो बार बार देख रहा होगा तो और ज्यादा पैनिक हो जाएगा। इसीलिए मैं कह रहा हूँ नया व्यक्ति ट्राई ना करे, लेकिन अगर थोड़ा बहुत भी अनुभव कहीं से आपने थोड़ा बहुत किया हुआ है तो ट्राई कर सकते हैं। बहुत ज्यादा सेफ मेथड है, मतलब थर्टी सेकेंड दें किसी भी क्वेश्चन पे, जिसमें दस सेकंड आप क्वेश्चन को रीड करने में, ट्वेंटी सेकंड आपने क्वेश्चन को सॉल्व करने में दिया, और आपको आइडिया लग जाएगा कि ये क्वेश्चन लगने वाला है या नहीं। अगर लगने वाला है तो कितनी देर में लगने वाला है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कैलकुलेटिव है, अब कैलकुलेटिव क्वेश्चन को आपको पता है कि भाई कितना भी होगा एक मिनट लेके जाएगा ये, हो सकता है उससे ज्यादा लेके चला जाए। अब आप परेशान हो जाएंगे और प्रेशर भी रहेगा, अभी इतने क्वेश्चन बाकी हैं, टाइम इतना ही है। ऐसे में सबसे सही सुझाव यही रहेगा कि आप उसके फटाफट से ऑप्शंस को देखो। ऑप्शंस देखोगे तो थोड़ा सा एक क्लिक करेगा कि कौन सा इसमें से हो सकता है। अगर कुछ गुड गेस लग रहा है वही ऑप्शन गुड गेस में करिए, मार्क फॉर रिव्यू करिए, नेक्स्ट करिए, ठीक है। तो इससे आप पाएंगे क्या कि जैसे मान लो आपने एप्टी है या रीजनिंग है, तो रीजनिंग में मान लीजिए आपके पास में आपके पास में पंद्रह क्वेश्चन है। ओवरऑल में आपने दस, दस क्वेश्चन आप देखोगे बहुत ईजी होंगे जो कि आराम से लग जाएंगे, बहुत ज़्यादा कुछ में तो बिना पेपर पेन उठाए आपका लग जाएगा। तो ये दस क्वेश्चन आपने किए, एप्टी में भी ऐसे आए दस क्वेश्चन आपने किए। स्किप करना एक टैलेंट है, क्वेश्चन को स्किप कर पाना भी एक टैलेंट है जिसमें आप एक गुड गेस करके स्किप करेंगे। इससे आप पाएंगे भाई दस दस इधर हो गया, इंग्लिश जीएस मिला करके आपको पूरा श्योर तो नहीं रहेगा, लेकिन कम से कम पंद्रह क्वेश्चन का तो श्योरिटी इधर भी रहेगा। तो आप देखेंगे बीस दस तीस पैंतीस नंबर आपका लगभग लगभग श्योर हो जाएगा इसमें। और टाइम कितना लगेगा, क्योंकि तो आपने थर्टी सेकंड रूल लगाया, थर्टी सेकंड का मतलब ये है कि साठ क्वेश्चन में तीस मिनट से ज्यादा नहीं लगेगा। और अगर आप देखो इंग्लिश और जीएस में तो इसमें तो और कम समय लगता है, मतलब तीस मिनट, बत्तीस मिनट, पैंतीस मिनट जाते जाते आपका ये नॉन टेक कवर हो चुका होगा। अब आप सेम स्ट्रेटजी अपनाएंगे फिजिक्स पे भी और मैथ पे भी, फिजिक्स और मैथ्स में भी। देखो फिजिक्स में करीब करीब ऐसा मैं मान के चलता हूं कि पिछले साल तो काफी ज्यादा थे, उसके पिछले साल भी अगर देखें और उसके पिछले साल देखें तो बारह क्वेश्चन लमसम, यानी बारह से पंद्रह क्वेश्चन ऐसे होंगे जो शायद आप ऐसे देखोगे और कहोगे अरे यार कितना आसान आया है, वेक्टर पूछ लिया, डायमेंशन पूछ लिया, या फिर कोई फॉर्मूला है, या कोई रिलेशन पूछ लिया, या मल्टीपल पूछ लेता कि भाई टेम्परेचर को इतना बढ़ा दिए, अब बताओ स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कितनी बढ़ जाएगी, तो आप कहोगे नहीं स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी थोड़ी बढ़ती है, स्पेसिफिक हीट स्पेसिफिक होती है, नहीं बदलेगी। यंग मॉडुलस पे क्वेश्चन आ गया कि लेंथ ब्रेथ हटा दिए, बताओ मॉडुलस में कितना चेंज आएगा, कुछ नहीं चेंज आएगा। वेलोसिटी कांस्टेंट है और कह रहे हैं फोर्स कितना आएगा, वेलोसिटी जो बदल नहीं रही है तो फोर्स कहां से लगना है। तो ऐसे ऐसे करके क्वेश्चन रहते हैं जो कि थोड़ा चैलेंज करते हैं, लेकिन एट द मोमेंट देखते ही लगते हैं। ऐसे क्वेश्चन को कर लीजिए, बाकी सबको मार्क फॉर रिव्यू नेक्स्ट कर दीजिए। Same goes with mathematics also. Mathematics में बता रहा हूं कि सात से दस क्वेश्चन ऐसे आपको दिखेंगे जो सीधा सीधा कुछ ना कुछ ऐसा पूछा रहता है कि बताओ ये वेक्टर्स कोलिनियर है कि नहीं है, कुछ में आप ऐसे रिलेशन निकाल के लगा ले जाते हो। तो ऐसे क्वेश्चन जो देखते ही देखते लग जाएं उन सबको आप लगाएंगे सात से दस इधर। अब देखिए आप इधर से पैंतीस क्वेश्चन इधर हो गए और लगभग मान लो बीस तीस क्वेश्चन इधर हो गए, मतलब साठ पैंसठ के आसपास में आपके क्वेश्चन सेफ होंगे विद इन एन आवर, एक घंटे के अंदर। अब आप सोचो आपके पास में लगभग मान लेते हैं पैंसठ ही क्वेश्चन मान के चल रहे हैं अभी, पैंसठ क्वेश्चन है जो आपने कर लिए हैं, पचपन क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपने अभी करे तो हैं, तुक्का तो मारे हैं लेकिन अभी श्योर नहीं है, और एक घंटे पूरे बचे हैं। तो आपको यहीं पे थोड़ी सांत्वना ये मिल जाएगी कि देखो ये पचपन है और क्योंकि आपने पढ़ाई करी है तो सही होने के चांसेस थोड़े ज़्यादा रहेंगे, यानी थर्टी परसेंट का मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट के बजाय थर्टी परसेंट का प्रोबेबिलिटी लगेगा। तो आप देखोगे कम से कम पंद्रह बीस क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन लगभग लगभग सही हो जाने चाहिए। अब अगर पंद्रह से बीस यानी अठारह क्वेश्चन भी सही हो जाते हैं तो आप देखोगे पैंसठ में अठारह अगर जोड़ोगे तो लगभग आप सत्तर क्रॉस कर दे रहे हो। भाई पैंसठ दस पचहत्तर और आठ करोगे तो तिहत्तर हो जाएगा। मतलब आप देखोगे यार यार मेरा तो बस एकदम थोड़ा सा अगर और मैंने कर लिया काम बन जाएगा, और टाइम पूरा एक घंटे बचा है, हल्की सी मुस्कुराहट चेहरे पे आएगी और आप फटाक से आप घूमोगे उस पेपर में। कैसे? क्योंकि आपको पता है कि कौन कौन सा क्वेश्चन आपने छोड़ा है जो आसान था और लग जाता अगले एक मिनट में। कोई बात नहीं, वो एक मिनट लेके जाएगा, हमको कोई दिक्कत नहीं, हमको टारगेट करना है बस बीस क्वेश्चन और बीस पच्चीस क्वेश्चन और टारगेट करने हैं। तो आप कहाँ आएंगे? फिर से आएंगे आपटी में जो छोड़े हुए क्वेश्चन उसमें से दो तीन शायद लग जाए, थोड़ा टाइम लेकर के दो तीन इसमें लग जाएंगे। और फिजिक्स मैथ्स में ये वाले पार्ट में जब इधर आएंगे तो आप पाएंगे कि कई सारे ऐसे हैं जो थोड़ा फॉर्मूला लगाना है, हल्का सा कैलकुलेशन है लेकिन लग जाएगा, वो भी आपको पता है कहाँ कहाँ से कौन कौन सा करना है। और जैसे जैसे वो ब्लू वाला ग्रीन होता जाएगा ना, वैसे वैसे कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा और बहुत आराम से आप 95 क्रॉस करेंगे, 100 तक पहुंच जाएंगे और बहुत आराम से आप अपने आप को सेफ फील करेंगे। और एग्जाम हॉल से निकलते समय आपको पता भी रहेगा कितना आपने किया है, किस लेवल का क्वेश्चन था, क्या पेपर था, एक बढ़िया एनालिटिकल अप्रोच रहेगा। लेकिन अगर वहीं दूसरी ओर अगर आपने ऐसा किया कि एक तरफ से भिड़े हुए हैं, इसी क्रम में मान लो भिड़े हैं, इसी क्रम में बढ़ते सब निपटाते जा रहे हैं, जाहिर सी बात में हर चार से पांच क्वेश्चन पे एक हर्डल आता है, है ना। आप कोई पेपर उठा के देखिएगा, अब हर हर्डल पे क्या हुआ, आपका पाँच पाँच मिनट गया, आखिरी टाइम तक भी आपके पास समय नहीं होगा सोचने भर का कि लाओ पिछला वाला देख पाऊं या कोई गलती तो नहीं हुई। यानी सिली मिस्टेक्स भर भर के होते हैं, आसान आसान क्वेश्चन गलत होते हैं तो बहुत दर्द होता है बाद में, और यही आसान क्वेश्चन आपको रेस से बाहर कर देते हैं अगर आपकी गलती हुई। तो आसान क्वेश्चन सही रखने का तरीका वही है कि आपने पहली स्ट्रेटजी में अपने पहले ट्रिप में पूरा कर लिया और सेकेंड ट्रिप में आपने क्या किया, जो भी थोड़े डिफिकल्ट लग रहे थे उन पर आपने वर्क करना शुरू कर दिया। कहीं कहीं जब आप नेक्स्ट करते जाते हो ना अगले ब्लू पे, तो आपको वहीं बीच में दिख जाता अरे ये वाला क्वेश्चन ये था, तो वो भी रिवाइज होता जाता है, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं रहती। या फिर आप डायरेक्टली टिक कर रहे हैं उस क्वेश्चन पे, तब भी कोई दिक्कत नहीं रहती, आप उससे भी कर सकते हैं। कुल मिला जुला के इन नटशेल, अगर आप थर्टी सेकेंड रूल अपनाते हैं, जिसका अगर आपको थोड़ा भी एक्सपीरियंस है, कभी आपने ट्राई किया हुआ है, then it is a safe chance to secure better. और ऐसे क्वेश्चन भी लग जाते हैं जो शायद आपने सही से पढ़ाई करी भी नहीं, वो भी लग जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो दिमाग तो है ना, जब आपके पास स्ट्रेस नहीं होगा तो बढ़िया चल पाएगा। अब अगली बात हम करेंगे कि स्ट्रेस कैसे मैनेज करें, कि स्ट्रेस या पैनिक। देखो आपने पढ़ाई करी है और हमने ज़्यादातर स्टूडेंट्स के साथ में ये देखा है कि स्कोर सबके बहुत बढ़िया आए हैं अपने सबके, मतलब लगभग अमूमन सौ से डेढ़ सौ लोग तो ऐसे हैं, डेढ़ सौ के आसपास ऐसे हैं जिनके स्कोर बहुत उम्दा हैं, पचास ऐसे हैं जो सुपर्ब हैं, सुपर्ब इन द सेंस कि वो नाइन्टी क्रॉस कर रहे हैं अपने CAREERWAVE के मॉक में, मतलब थोड़ा अल्टीमेट तो हो ही गया।
अब हम देख रहे हैं कि वो 50 जो सुपर में है और वो 100 जो लगभग बहुत बढ़िया कर रहे हैं, सेफ जोन में वो भी हैं। अब इन लोगों के लिए क्या सजेशन दिया जाए? देखो पहली बात तो ये है कि आपकी तैयारी पूरी है, बस कॉन्फिडेंस सेल्फ वाला नहीं है, वो नहीं रहेगा कभी भी, क्योंकि आपकी जिंदगी उस पर डिटरमाइन कर रही है, लाई कर रही है उसी पेपर पे। ऐसे में थोड़ा सा खुद को काम करना है, नर्वसनेस अवॉइड करनी है, पेपर देख के डरना नहीं है। पेपर देख के क्या करना है? डरना नहीं है। इस मान लो आप गए, पहला ही क्वेश्चन कठिन आ गया, आप क्या करोगे? दूसरा की दूसरा भी कठिन आ गया, नहीं लग रहा है, तीसरा वो भी रिकॉल नहीं हो रहा यार इसका क्या फॉर्मूला था, चौथा नहीं। आपके दिमाग में बस इतना कामनेस के साथ में, परसिस्टेंस के साथ में, कंसिस्टेंसी के साथ में इतना बस रहे कि पूरे 120 में एक तो आता है मुझे ना, इतना तो भरोसा है ना, इतने लेवल तक तो भरोसा है, बस हम वहीं तक जाएंगे। तीन चार करने के बाद एक लगेगा, फिर दो लगेगा, धीरे धीरे सब लगना शुरू हो जाएगा। बस शुरुआत का गेम है। अगर शुरू के आधे घंटे आपके अच्छे गए तो पूरा पेपर बढ़िया जाता, और शुरू में अगर आपने पैनिक करी, स्ट्रेस लिया या ज़्यादा घबराहट में गए तो सब गड़बड़ हो जाता है। देखो वैसे भी गड़बड़ अगर होना होगा, मान लो आपने आधे घंटे खराब कर दिया, आपको लग ही गया गड़बड़ हो गया पेपर, तो ऐसा तो नहीं कि आप घबराने से आपके पूरा पेपर सही हो जाएगा। ऐसे में है कि सही स्ट्रेटजी अपनाएं और बाकी में बढ़िया परफॉर्म करें, लास्ट में टाइम बचा करके इसको भी सही करेंगे जो शुरुआत वाले गड़बड़ हुए हैं, ठीक है। इस तरीके से हम काम ली, हमको कोई जरूरत नहीं कि हम 120 में से 120 कर पाएंगे, चलो कोई बात नहीं, हम तुक्का ही मार देंगे 120। लेकिन समस्या ये है कि जो आते हैं वो तो सही से लग जाएं, और बीच में घबराने से कोई दिक्कत नहीं। कहीं भी अगर आप मान लीजिए पैनिक हो रहा है, ज़्यादा कुछ हो रहा है, बस एक मिनट अपने आप को दीजिए, उठिए, पानी पीजिए, या वॉशरूम अगर जाने के कहीं कहीं परमिशन मिल जाए तो चले जाइए, या नहीं मिल पा रहा तो कोई बात नहीं, हम गहरी सांस लीजिए छः बार, इनहेल करिए, एक्सहेल करिए, एक मिनट ले लेकर के छः सांस लीजिए। उसके बाद में आप पाएंगे कि अब बहुत काम है, कूल है। अब उसके बाद फिर से जुड़िए, ठीक है। आसान आसान क्वेश्चन ही ढूंढ ढूंढ के कर दीजिए, क्या दिक्कत है, पचास साठ क्वेश्चन हो जाएंगे, वैसे भी कॉन्फिडेंस आ जाएगा। कम से कम ऐसा तो रहेगा कि हाँ हमने जो बेस्ट वाले क्वेश्चन थे वो कर लिए, और उसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बचेगा। जो हमने बताया शुरुआत वाला, वो स्ट्रेटजी काम करेगी, ठीक है। तो कोशिश करिए कि वो क्वेश्चन से शुरुआत करिए जो आपको आते हैं, जो नहीं आते उसको लेकर के सर पटकने से कोई मतलब नहीं है। और हमें भरोसा है इन बच्चों पर कि इस बार इनका सिलेक्शन डन है, डैम श्योर है। बस सिली मिस्टेक्स मत करिएगा, ठीक है। सिली मिस्टेक्स कैसे होते हैं? घबराहट से, पैनिक से, उन्हीं चीज़ों को अवॉइड करना। कभी कभी ऐसा होता है जो सिस्टम पे आप बैठे हो सिस्टम में कोई कमी है, ग्लिच है, नहीं सही क्लिक हो पा रहा है, उसमें घबरा गए एकदम, कोई बात नहीं, हम आराम से क्लिक करेंगे, क्या दिक्कत है, है ना, आराम से क्लिक करेंगे। दो सेकंड तीन सेकंड एक्स्ट्रा मेरा जा रहा होगा हर क्वेश्चन पे, कोई दिक्कत नहीं है। हो सकता है कभी किसी क्वेश्चन में अटक जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, घबराना थोड़ी है हमको। कामली उसको इन्विजिलेटर को बुलाएंगे, बताएंगे ये सिस्टम गड़बड़ है, दूसरा सिस्टम अलर्ट करेगा, हो सकता है दो तीन मिनट मेरा नुकसान हो जाए, कोई दिक्कत नहीं, आपके पास समय की कमी नहीं है, ये बात दिमाग बैठा लीजिए। सेकेंड थिंग जो प्रोमिनेंट थिंग है वो ये है कि पेपर का लेवल क्या होगा, प्रेडिक्शन जो है। देखो जो प्रेडिक्शन मुझे जहां तक पता है उस हिसाब से तो उन्होंने बताया था कि हमें जो आइडिया लगा था उसमें यह था कि इक्विप्रोपोर्शनेट पेपर बनने की उम्मीद है, पर ज्यादातर चांस है कि ट्वेल्थ से ज्यादा वेटेज रहेगा, तो वो तो आपको आता है। इलेवेंथ का जो वेटेज है आपको वो भी बताया गया, वो बड़ा समझाया गया है कौन कौन से चैप्टर पर ज्यादा जोर देना है, बताया भी गया, उसका रिवीजन भी कराया गया। मुझे लग रहा है कि एक अच्छे कंडीशन में आप उस समय इस, इस समय लाई कर रहे होंगे।
बस समस्या इतनी सी है कि पेपर में जाने के बाद घबराना नहीं अगर पेपर का लेवल अप हो जाए या डाउन हो जाए। देखो डाउन हो जाए ज़्यादा घबराहट होनी चाहिए। क्यों? डाउन होने में क्या है कि सबके सही होंगे, आपके गलत हो जाएंगे, गड़बड़ हो जाएगा, तो आपके गलत नहीं होने चाहिए डाउन हुआ, यानी कि अब तो और बढ़िया अटेंटिव होकर के पेपर देना है। और अगर टफ हल्का सा हुआ, अगर आपको लेवल अप दिख रहा है तो टेंशन एकदम नहीं लेना। क्यों? क्योंकि अब कट ऑफ डाउन जाएगी, और डाउन जाने का मतलब ये है कि अगर आप जो भी कर रहे हैं, अगर सॉलिड कर रहे हैं, बढ़िया से कर रहे हैं, तो मतलब चांसेस वैसे भी बढ़िया रहेंगे। और अगर कट ऑफ या सेफ स्कोर की बात जहां तक आप करें तो आप कोई भी आइडिया नहीं लगा सकते। जैसे फॉर एग्जांपल जब तक पेपर नहीं आता तब तक आइडिया नहीं लगेगा। रीजन, जैसे मान लो 2021 की बात करें तो लगभग 87 के आसपास कट ऑफ गई। 2022 में जुलाई की बात करें तो कट ऑफ गई थर्ड, तीनों शिफ्ट की अलग अलग, जैसे 102 गई थर्ड शिफ्ट की, अट्ठानवे गई सेकंड शिफ्ट की, चौरानवे गई फर्स्ट शिफ्ट की। और इतना बेहुदा सा नंबरिंग का वो डिस्ट्रीब्यूशन रहा कि परसेंटाइल में फिर कट ऑफ आई, तो उसका कोई औचित्य नहीं था। खैर अब आप आते हैं फेब में इस साल वाले में तेईस में, तो तेईस फेब में जब आप आएंगे तो आपने देखा होगा कि 91 पॉइंट समथिंग गई थी कट ऑफ जनरल की ओवरऑल में। नॉर्मलाइज होकर के जो कट ऑफ गई थी वो तो 94 पॉइंट समथिंग गई थी, और फाइनल जो मेरिट लिस्ट बनी थी डीवी के बाद वाली वो 95 उसमें कट ऑफ गई थी नॉर्मलाइज्ड वाली, यानी इक्यानवे बानवे पे सिलेक्शन था। ओबीसी की अगर बात करें सतासी पॉइंट समथिंग के आसपास में सिलेक्शन हुआ था, ऑल दो नॉर्मलाइज होकर के बढ़ा था। तो नॉर्मलाइजेशन नहीं, रॉ स्कोर पे हम आपको फोकस करके बताएं तो मतलब कोई बहुत बड़ी स्कोर की बात नहीं थी। लेकिन हम जो ये अंतर देख रहे हैं ना, यहाँ 102 है, यहाँ इक्यानवे है, यहाँ सतासी है, इसके पहले वाले में बहत्तर, तो आप देखेंगे जैसे पेपर का लेवल अप होता है वैसे ही कट ऑफ डाउन होती है। तो अगर थोड़ा सा लेवल कठिन दिखे तो घबराना थोड़ी है कि पिछली बार इतना कट ऑफ गया था, कभी कुछ नहीं कट ऑफ गया था। कट ऑफ बढ़ता भी है घटता भी है। जैसे गेट वेट अगर आपने दिया होगा तो आपको आइडिया होगा कि गेट में अगर जैसे कभी कट ऑफ बढ़ती है तो अगली बार ऐसा करते हो पेपर सेट कि फिर कट ऑफ अपने आप डाउन हो जाती है। तो ध्यान देने वाली बात बस इतनी सी है, है ना, कि घबराना बिल्कुल भी नहीं है और एकदम आराम से कूल होकर के, काम होकर के पेपर को अटेम्प्ट करना है, अच्छी नींद लेनी है। अगर आपका सेकंड या थर्ड शिफ्ट में है तो फॉर्मूला रिवीजन करना है। यही सारी चीज़ें छोटी-छोटी आपको काम करेंगी। नेक्स्ट थिंग, अगर संभव हो सके तो लाइट फूड खाना है आज। लाइट फूड, क्योंकि देखो घबराहट जब होती है तो सबसे पहले क्या खराब होता है? पेट। दिमाग तो पहले खराब हो चुका है, लेकिन खराब होता है पेट। और पेट जब खराब होता है तो वीकनेस, कंसंट्रेशन, हर चीज़ में प्रॉब्लम आती है। पेट सही रहे इसके लिए क्या क्या करना है? पहली बात तो ठंडी नहीं लगनी चाहिए, गर्म कपड़े पहने, इनर उनर बढ़िया थर्मल पहन के रहिएगा आज, बहुत सेफ्टी से रहिएगा। ठंड बढ़ने में भी वाली है तो उसका भी टेंशन नहीं लेना है, सब पहले से प्रिपेयर्ड रहना चाहिए। खाने में चाहे जो खाएं, ठंडा भोजन नहीं, थोड़ा सा गुनगुना करिए, गर्म करके खा लें, क्या दिक्कत है, आराम से खाएं, गर्म से खाएं, ठीक है। सॉक्स पहने रहिएगा। और क्या कर सकते हैं, जब खाना जो भी खा रहे हो उसमें ऐसा कुछ भी ना हो जो आपको नुकसान करने का क्षमता रखता हो, जैसे पिज़्ज़ा, बर्गर, ये सारी चीज़ें, ऑयली फूड्स थोड़ा सा अवॉइड कर दीजिए। एक ही दिन की तो बात है, एक दिन क्यों नहीं अवॉइड कर सकते, और इतना भी कोनो राशि परिवार से तो हो नहीं।
एवरेज फैमिली है, हम लोग सेक्रीफाइस करना जानते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, थोड़ी सेक्रीफाइस कर लीजिए, एक दिन नहीं खाएंगे क्या दिक्कत है। तो बहुत आराम से सात्विक भोजन, रोटी सब्जी खाइए, चावल थोड़ा सा अवॉइड कर लीजिए और बढ़िया नींद लीजिए। फल अगर खाएंगे तो ठीक है, लेकिन फल भी ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। कि रीज़न ये, शाम को बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। रीज़न ये है कि ठंडा मौसम है, ठंडा नुकसान कर सकता है, फल भी ज़्यादा नुकसान कर सकता है। एक आध एप्पल या एक आध सेब खा, आ, केला खा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, पर अवॉइड करने की कोशिश करनी। गर्म चीज़ें ही खानी है, गर्म में भी ज़्यादा गर्म जैसे ऑमलेट वगैरह हो गया, ये सब अवॉइड करना है। सादा सिंपल दूध पीना भी अवॉइड करना, दूध पी भी रहे थोड़ा पीजिएगा, नहीं तो पेट जब बहना शुरू होगा ना तो पोछा नहीं मिलेगा <laughs> ये ध्यान रखना है। तो कुल मिला के पहला तो अपना खाने वाला सीन बढ़िया रखिएगा, साफ रखिएगा, शुद्ध रखिएगा, बीमार नहीं होना है, समय से सोना है। नेक्स्ट थिंग, जैसे अपना जो बैच में अगर आप लोग होंगे या नहीं भी होंगे तब भी, भी आपको इतनी चीज़ों का एक्सेस है। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोगों ने जो बूस्टर सेशन लिए है ना, तो इन बूस्टर सेशन में वन टू फोर का जो बूस्टर सेशन है पूरा रिवीजन है। हर चैप्टर का एक क्विक कैप्सूल है और साथ साथ में हर चैप्टर से चार चार पाँच पाँच छः छः जैसे क्वेश्चन चैप्टर के मतलब लेवल है उस हिसाब से उसमें क्वेश्चन सेट हुए हैं। तो आप इन चारों के पीडीएफ्स देख लीजिएगा टेलीग्राम से, ठीक है। इन चारों के पीडीएफ देख लीजिएगा, हम बता रहे हैं आपसे चालीस मिनट पैंतालीस मिनट या एक घंटा लग जाएगा, डेढ़ घंटा लग जाएगा, और क्या ज़्यादा थोड़ी लगेगा। लगाना नहीं सवाल, बस देखने हैं, देखने में कितना टाइम लग जाता है ये देखना है, डेढ़ दो घंटे दे करके। इसके बाद में क्या करना है, इसके बाद में जो फॉर्मूला शीट है, फॉर्मूला शीट है, फॉर्मूला रिवीजन है, रिवीजन वाला है जो हम लोगों ने फॉर्मूला रिवीजन कराया था, इसकी पीडीएफ डाउनलोड करिएगा दोनों, ठीक है, मैथ्स वाली भी फिजिक्स वाली दोनों डाउनलोड करिएगा, दोनों को एक रिवीजन करिएगा। एक आवर्स कम से कम इसका भी जाएगा, एक से सवा घंटे इसमें भी जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, आप दे सकते हो। थर्ड क्या करना है इसके बाद में, इसके बाद में अपने हम लोगों ने एक रिवीजन कैप्सूल दिया था, तो खाली बैच में ही था, लेकिन जो नहीं है बैच में परेशान मत होइएगा, खरीदने मत लग जाइएगा आज, ठीक है। रिवीजन कैप्सूल दिया है फिजिक्स का भी मैथ्स का भी। इसमें क्या क्या है देखो, एक तो NCERT का समरी है और फिर उसके फॉर्मूलाज हैं, तो फॉर्मूला तो आप वहीं कर चुके होंगे, और ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे विद सॉल्यूशन। तो देखो सवाल तो आज एकदम नहीं लगाने हैं, ग्रुप में कोई सवाल भेजेगा नहीं आज, मैं पहले बता दे रहा हूँ, कोई भी क्वेश्चन ग्रुप में नहीं भेजना है, कोई भी मॉक नहीं अटेम्प्ट करना है आज, आज एकदम शांत और कूल एंड काम रहिए, यही इतना करना है। अब इसमें देखो NCERT जो समरी है ना, ये फटाफट से आप रिवाइज कर डालिए। जो लोग बैच में नहीं है तो उनको भी ऐसा नहीं कि NCERT की बुक नहीं अवेलेबल, बहुत आराम से वो अपने पास रखे भी होंगे, अगर नहीं भी रखे हैं तो वेबसाइट्स देखिए, समरीज आपको मिल जाती हैं NCERT की, वहीं से फटाफट से सारा एक बार कोई गो थ्रू कर सकते हैं अगर समय बच रहा है तो। नहीं समय बच रहा है तो कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के जरूर करिए। जैसे इलेवेंथ की अगर हम बात करें, इलेवेंथ वाला ही सबका बचा होगा तो इलेवेंथ में ध्यान रखें, एक तो जैसे रोटेशनल का है ना, एक जैसे आपने लॉज ऑफ मोशन का, फिर एक आपने देखना है ग्राफ्स वगैरह, मतलब मोशन इन स्ट्रेट लाइन, और उसी में प्रोजेक्टाइल थोड़ा सा देख लीजिएगा। फिर सेकंड पार्ट में आपको के टी जी, थर्मोडायनामिक्स, ये दोनों थोड़ा सा ठीक से देख लेना है। बस पांच चैप्टर देखने में कितना टाइम आपको लग जाएगा, हार्डली आधा घंटे, बीस मिनट, पच्चीस मिनट, तीस मिनट। और जब भी आप रिवाइज कर रहे होंगे, जैसे मान लीजिए आपने पीडीएफ देखा चारों बूस्टर का, तो इसमें कोई चीज़ मिसिंग है, वही चीज़ फिर इसमें देखोगे, वही चीज़ फिर इसमें भी देख रहे होगे, है तो वही सारी चीज़ें ना बार बार।
तो जो भी आपको मिसिंग लग रहा है, मिसिंग इन द सेंस आपके दिमाग में वो मिसिंग था, वो भूल जा रहा है देखने पे, तो उसको फटाफट से एक, एक, एक ए फोर शीट एक आपके पास हाथ में होनी चाहिए, बस एक सिंगल, और उसी में पूरा कंटेंट फिजिक्स का और दूसरी तरफ पूरा कंटेंट मैथ्स का होना चाहिए। ऐसा आपने चिट नोट बनाना है, एग्जाम में लेके जाने के लिए नहीं, अपने पास रखने के लिए, एग्जाम में नहीं, बाहर रखने के लिए। जब तक आप एग्जाम हॉल में नहीं जाएंगे तब तक आपके लिए वो क्विक रिवीजन का काम करेगा और वो उसमें वही सारी चीज़ें होंगी जो आपको अभी ध्यान नहीं आ रही थी जब आप इसको रिवाइज कर रहे थे, रिवाइज कर रहे थे। तो वो बहुत बढ़िया पिंच करता है। बहुत सुंदर सुंदर नहीं लिखना है, एकदम आराम से ऐसा लिखना है कि मतलब आपको समझ में आए, बाकी किसी को समझ में नहीं आ रहा तो कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको समझ में आए। पावर और थोड़ा सा कॉशियसली रखिएगा ताकि पढ़ने लायक रहे। तो इस तरीके से बनाना है। ये सारा मिला करके आपको चार घंटे का लगभग लगभग मैक्सिमम मैक्सिमम फोर आवर्स का ये पूरा रूटीन है। चार घंटे रात में, मतलब अभी इस क्लास के बाद, या अगले दिन सुबह में अगर आपके सेकेंड शिफ्ट थर्ड शिफ्ट में है। अगर आपकी फर्स्ट शिफ्ट में है तो कोशिश करिएगा इतना करके आराम से सोइएगा, काम रहिएगा, मेडिटेशन कर पाइए, माला वाला जपते हो तो कर लीजिए। एक्सरसाइज लेकिन ज़रूर करना है कल। एक्सरसाइज मतलब ऐसा नहीं कि एकदम आग <laughs> वो दिए, बस इतना ही एक्सरसाइज करना है कि आपने थोड़ी सी हल्की हल्की जॉगिंग कर ली सुबह सुबह, मतलब ठंड वाली जो बात थी वो खत्म हो जाए, हल्की सी गर्मी आ जाए, हल्का सा एरोबिक्स आपका हो जाए। जब ब्लड सर्कुलेट करता है दिमाग में तो अपने आप मन शांत हो जाता है, कंट्रोल बहुत बढ़िया रहता है। अब आपने रात भर जग के पढ़ाई करी, सुबह नींद ही नहीं खुल रही सही से, एग्जाम में एकदम हवा में है। नाइन्टी परसेंट बच्चों को मैंने देखा है कि एग्जाम से पहले रात में नींद नहीं आती और नींद ना आने की वजह से रात भर जगते रह गए, कहे पहला शिफ्ट ही पेपर पेपर दे के सोएंगे। और समस्या ये है कि उस टाइम पे आपका सोने का टाइम हो जाएगा। अब पेपर में आप फोकस कर रहे हो लेकिन छोटी छोटी कैलकुलेशन में गलती हो जा रही है। मैं टू थ्री आपको सिक्स और एट और सेवन इनमें कंफ्यूजन हो जाता है जल्दबाजी में। मेरे से होता है भाई, मैंने अनुभव किया है कि मुझसे गलती हो जाती है तो आपसे भी हो सकती है। फिफ्टीन फोर या एट्टी फोर निकल जाता है कोई <laughs> मुझसे, है ना, तो एक गलत टेबल आ जाता है, मतलब गलती बहुत आराम से बहुत आसानी से हो जाती है। तो इसीलिए ज़रूरी है कि आप सोएं, और सोना अगर नींद नहीं आता तो हल्का दूध लीजिए, एक कप दूध लीजिए, उसमें थोड़ी सी हल्दी मिलाइए, थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं, गुनगुना करिए, शाम को पीजिए और बढ़िया गहरी गहरी सांस लेते हुए सो जाइए। नींद में अगर फॉर्मूला बार बार याद आ रहा है दिमाग में तो गड़बड़ है, दिमाग कहीं और फोकस करिए, वो व्हाट्सएप वाले नंबर पे फोकस कर लीजिएगा या घर पे फोकस कर लीजिएगा, या कोई इंसिडेंट घर का बढ़िया हो उस पर फोकस कर लीजिए, या परीक्षा के बाद कितना बढ़िया सब कुछ रहेगा ऐसे फोकस कर लीजिए। मतलब एक गुड मेमोरी के साथ में दिमाग डाइवर्ट होता है, लेकिन दिमाग को डाइवर्ट करने का तरीका भी आपको आना चाहिए कि आप कैसे कंट्रोल करेंगे। आधा घंटे, एक घंटे, डेढ़ घंटे में कभी तो नींद आएगी, नहीं नींद आई तब भी आप अगर आंख बंद करके सोए हुए हैं और सांस आपकी बराबर गहरी चल रही है, नींद में क्या होता है सांस ही तो गहरी रहती है, तो आंखें बंद हो अगर सांस लंबी ले रहे हैं, भले आप जागे हुए हैं कोई फर्क नहीं पड़ता, शरीर बहुत बढ़िया रिलैक्स हो जाता है सुबह तक। तो इसमें भी परेशान नहीं होना, अरे नींद नहीं आ रही अब क्या करूँ, अब क्या करूँ, अब क्या करूँ, ये भी नहीं, एकदम आराम से काम ली। सो तो सकते हैं ना, अपने ऊपर इतना कंट्रोल है ना कि लेटे रह सकते हैं, लेटे रहिए, तीन चार घंटे पाँच घंटे लेट लेंगे बढ़िया, लेकिन सांस चलती रही, सांस रुकी हुई है एकदम जैसे जागते समय सांस रहती है ना, धीरे धीरे चलती, धीरे धीरे नहीं, गहरी सांस जैसे सोते समय चलती है उस टाइप की सांस आपको सांस पे थोड़ा सा रहे कि आप बढ़िया बढ़िया सांस लेते रहे हो, ऐसे करके लेट लेंगे, बहुत फ्रेश रहेंगे आप, ठीक है। तो टेंशन उसमें भी नहीं लेना है।
तो हम लोगों ने लगभग लगभग मोटे मोटे तौर पे जो मेरा मैसेज था आपको बताना चाहिए था वो सारी चीज़ें हमने बता दी कि कैसे क्या करना है। अब last but not the least, देखो मुझे इतनी बात की पूरी भरोसे की बात है, है ना, कि नो डाउट आपके क्वालिफाई लोग, आप लोग क्वालिफाई करेंगे, है ना। तो ऑन अ सीरियस नोट या रिक्वेस्ट मोड मान लीजिए, जब भी आप क्वालिफाई करें, इस बात को भूल जाइए कि मैं आपका नंबर या नाम शेयर कर दूंगा ऐसे ही। आपने कॉमन कैडर क्वालिफाइड ग्रुप में खुद जाके देखा होगा कितने बच्चे क्वालिफाइड थे, कितने उसमें से ग्रुप के हैं, है ना। तो मुझे इतना पता है कि जैसे आप अगर मान लो इस बार हमारे साथ नए जुड़े हैं तो आपको भरोसा नहीं होगा कि हमने पुराने टाइम में कितने सिलेक्शंस आए या नहीं आए। ऑल्दो मेहनत तो आप ही लोग की रहती है, लेकिन फिर भी भरोसा नहीं होता। जैसे कुछ बच्चे ने कहा कि सर ये तीन सौ क्लेम कर रहे हैं, तीस नहीं हुए होंगे। लेकिन अगर आप लोग हमें सहयोग करेंगे, सहयोग कैसे कर सकते हैं? जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका एग्जाम क्वालिफाई होता है, रिजल्ट आने के बाद में आपको लगता है यार नंबर वंबर ठीक ठाक आए हैं, आप हमें बता दीजिए और कह दीजिए सर नहीं शेयर करना है, अभी मत करिएगा। लेकिन जब आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाए तो कुछ नहीं, बस थोड़ा सा अगर आप सपोर्ट कर दें। सपोर्ट में कैसे, जैसे देखो हम आपको बाई फेस भी नहीं जानते, आप अगर अपना एक एक फोटोग्राफ और थोड़ा सा नाम भेज दें, हमें पता है कि दस पंद्रह परसेंट ही लोग भेजेंगे, लेकिन जितने लोग भेजेंगे उनका मैं हमेशा आभारी रहूँगा। अगर संभव हो पाए तो सेंटर विजिट करिए, आपकी मन होगी तभी मैं आपका इंटरव्यू करता हूँ, आपको पता ही है। नहीं मन है आपका मत दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, एक फोटो सेशन साथ में लीजिएगा। मैं अपने पर्सनल कलेक्शन के लिए रखता हूँ, आपको नहीं पता है कि आपसे ज़्यादा खुशी हमें होती है अगर कोई हमारे प्लेटफॉर्म से जुड़ता है और क्वालिफाई होता है। हम कोई भी बिजनेस यहाँ नहीं करते यूट्यूब पे, आपको पता है कि यूट्यूब पे बार बार बेवजह वीडियो बना रहे हो या कुछ कर रहे हो। तो इन नटसेल अगर आप आ सकें दैट्स गुड, आप नहीं आ सकें तो एक जोमेटो से अगर दो पीस मिठाई, अगर आप काजू कतरी मेरी फेवरेट है, दो चार पीस अगर मिठाई आप जोमेटो पे ऑर्डर करेंगे, हमारा वाला एड्रेस डाल करके मेरे पास आएगा, उसमें कुछ भी आपका बनेगा बिगड़े नहीं, चालीस पचास रुपये साठ रुपये खर्चा हो जाएगा। मतलब बहुत बड़ा बजट ना करिएगा, बहुत छोटा बजट रखिएगा और आप भेज देंगे। आप नहीं जानते कि वो कितना हमें खुश रखेगा, खुश करेगा, मतलब कितना सपोर्ट करेगा हम लोग को, इतना कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप क्वालिफाई हो जाते हैं फाइनल राउंड तक, अगर एक छोटी सी विजिट कर लें, है ना, तो बहुत बढ़िया रहेगा। मैं बाद में कॉल करता हूँ जब आप लोग के बात सुर बदले रखते हैं या फ़ोन नहीं उठता है, काफ़ी हर्ट होता है, तो मैं सोचा कि इस बार ये चीज़ आपको मैसेज डालूंगा क्योंकि ये अच्छा इमोशनल पॉइंट होता है, इसमें आप हमारी भावनाओं को बढ़िया समझ पाएंगे, क्योंकि पेपर क्वालिफाई होने के बाद में इतना ज़्यादा सम्मान मिल जाता है कि थोड़ा सा नेचर बदल जाता है। तो पहले सजग रहिएगा, नेचर नहीं बदलना आपका, जैसे हो जहाँ भी हो ठीक हो आप, यही आपकी लाइफ है, यही आपका कैरेक्टर है, और इसको मेंटेन करके प्रिजर्व रख के रखिए, क्योंकि समाज में बहुत चकाचौंध आएंगी, पैसे बहुत आएंगे, लालच बहुत आएगा, हर चीज़ को बढ़िया से खड़े रहना। कोई आपको ऑफर करे कि हम डेढ़ लाख देंगे, दो लाख देंगे, मेरे प्लेटफॉर्म पे आके इंटरव्यू दीजिए, इन सबसे बचिए। पैसा आपके लिए मायने नहीं रखेगा चार छः महीने बाद। आप बढ़िया सैलरी उठा रहे होगे, एकदम प्रेस्टीजियस लाइफ जी रहे होगे, और ये जो आप पैसे लेके कहीं इंटरव्यू दोगे आपको लाइफ टाइम का चोटेगा। समझ रहे हैं आप बात को? तो ऐसा कभी मत करिएगा, बाद में कोई चीज़ बदलती नहीं है ना।
तो अभी आपका एक वल्नरेबल टाइम है, इस पर थोड़ा सा फोकस्ड रहिए, बढ़िया से काम करिए। हमें सपोर्ट कर पाएंगे मुझे खुशी होगी, नहीं कर पाएंगे कोई बात नहीं है, अपने आप को सपोर्ट करिए, खुश रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा, पेपर बढ़िया से देके आइए। Last but not the least, never panic at all. अगर पेपर आसान आया तो बहुत ज़्यादा जश्न मनाने की ज़रूरत नहीं है, और सिंसियर होकर पेपर करना है। पेपर टफ आए तो भी घबराने की ज़रूरत नहीं, कट ऑफ डाउन जाएगा तो भी आपको सिंसियरली करना है। पेपर एवरेज आ रहा है तब भी आपको वैसे ही करना है, बस घबराना बिल्कुल नहीं है। हो सके दो शिफ्ट में करिए, अगर आपको लग रहा है दो बार में मैं नहीं कर सकते, थर्टी सेकंड रूल मेरा नहीं होता, कोई बात नहीं, आप जैसे करते हो वैसे ही करना, बस आराम से करना, कोई जल्दबाजी नहीं कि ऐसा जल्दबाजी कर दिया कि आपने पूरा पेपर चौपट कर लिया, सिली मिस्टेक सारे गलत हो गए, ऐसा नहीं करना है। जो भी क्वेश्चन कर रहे हैं सॉलिड कर रहे हैं, अटेम्प्ट सारे करते जा रहे हैं, जिसपे थोड़ा सा डाउट लग रहा है या लग रहा है कि यार एक टाइम ले रहा है मेरा, मॉक फॉर रिव्यू किए नेक्स्ट करिए। हमको पता है कि आपको पूरे पेपर में से तीस चालीस क्वेश्चन पचास क्वेश्चन तो आते ही होंगे, हर हालत में आते होंगे, आपने नहीं पढ़ा होगा तब भी आते होंगे। तो उन चालीस क्वेश्चन को पहले कर लीजिए, बाकी तीस चालीस क्वेश्चन दोबारा से हो ही जाएंगे। धड़ाधड़ नेक्स्ट करते हुए पढ़ते ही जाना है, एक बार पूरी रीडिंग मार लीजिए पूरे पेपर का, जितना हो जाएगा हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि प्रिपरेशन नहीं है तब, अगर आपको लगता है मैं भीड़ में नहीं हूँ इस वाले, बहुत दूर हूँ, तब की मैं बात बता रहा हूँ कि आपको चालीस पचास तो आते होंगे, वही पचास पहले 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 करके खत्म कर लीजिए, तो आप जान के हैरान रह जाएंगे कि बाकी क्वेश्चन भी धीरे धीरे लगने लग जाएंगे लास्ट के एक घंटे में, क्योंकि अब प्रेशर नहीं है कोई, और आप बढ़िया परफॉर्म करके आएंगे और फिर सबसे पहले हमें कॉल करके बताएंगे, ठीक है। और जिन लोगों से मैं बात नहीं कर पाया इस सेशन में, उनसे मैं सॉरी बोलता हूँ। आप शायद समझ रहे होंगे, तभी आप लोग कामली बैठे हैं कि नहीं हो पाता संभव कि हम सबसे बात कर पाएँ, लेकिन हाँ ये है कि जहाँ भी ज़रूरत पड़ती है, जितना मुझसे बन पड़ता है मैं डेली कॉल करता हूँ। आज भी मैंने तीस पैंतीस लोगों को कॉल किया, कल भी आपको पता है दो ढाई बजे तक मैंने बात करी आपसे। लेकिन अगर कहीं भी कोई भी ऐसी दिक्कत आती, कुछ भी आती, तो आप हमें मैसेज ड्रॉप करेंगे सेवन फाइव टू फाइव वाले नंबर पे, और मैं आपको कनेक्ट करने की कोशिश करूँगा। कोई भी घबराहट, पैनिक या दुविधा में कोई भी उल्टे पलटे कदम नहीं उठाने हैं। Life is far more better than everything, है ना। ज़िंदगी जीने का नाम है, जर्नी ही तो एंजॉय करनी है। तो जर्नी थोड़ी सी अटपटी हो जाए आप या डाउन हो जाए तो उसके घबराना बिल्कुल नहीं है। कोई सम्मान दे रहा कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई अपमान कर रहा तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपने देखा होगा ना ग्रुप वगैरह में तो आप रहे हैं, कभी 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 पेपर खराब होने के बाद जैसे कॉमन कैडर में कितने गंदे गंदे कमेंट आ जाते थे, गालियाँ पड़ जाती थी, पर आपने हमें नहीं देखा होगा कभी किसी पे भड़कते हुए। रीज़न ये है कि कोशिश यही करनी है, क्या फ़र्क पड़ता है। कोई भी आदमी आपके सामने जो है आपको उल्टा पलटा बोल रहा है, आप अगर उसकी लाइफ में झाँक के देखेंगे, उसकी जर्नी इतनी खतरनाक होगी कि आपको ये सरप्राइज होगा कि अब तक कंट्रोल कैसे किया हुआ था। तो हमेशा किसी चीज़ पर रिएक्ट करने से पहले उसकी मनोदशा समझें, उसकी कंडीशन समझें कि वो किस चीज़ को चैलेंज कर रहा है इस टाइम पे। तो इसे आप पाएंगे कि लाइफ एकदम यूज टू रहेगी, आप हमेशा मुस्कुराते हुए नजर आएंगे। थोड़ा सा अप डाउन रहेगा, थोड़े धोखे आपको मिलेंगे, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है ना। कहते हैं ना सीधा पेड़ पहले काटा था, कोई बात नहीं, हम कटने के लिए ही आए हैं, कम से कम कहीं बढ़िया जगह यूज़ तो होंगे। टेढ़े मेढ़े पेड़ बन के बाद क्या फायदा, दिन जिंदगी भर आप खड़े रहेंगे लेकिन किसी के काम कभी आए नहीं, है ना। फिर किसी दिन दीमक ही चाल के उसको ख़त्म कर रहे होते हैं, है ना। तो ऐसे में एक अच्छा व्यक्तित्व, अच्छा बढ़िया पर्सनैलिटी बना के रखना है। That was the mission for today's class. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बढ़िया सेहत का ध्यान रखिए, अपने आसपास लोगों का ध्यान रखिए, मॉक मत दीजिएगा, क्वेश्चन आज मत लगाइएगा। जितनी भी चीज़ें मैंने लास्ट में बताई हैं यही यही चीज़ें फॉलो करनी है और थोड़ा सा कोशिश करिएगा काम रहने की, ठीक है। That was all, summing up, bye bye.